Japanese language शुरू करते समय स्टूडेंट्स के पास काफ़ी सारे डाउट्स होते हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं। यूजुअली वो ये सोचते हैं कि हमें लैंग्वेज शुरू करते समय कुछ चीज़ों का ध्यान तो नहीं रखना, हमें Japanese language शुरू करने से पहले क्या-क्या नॉलेज होनी चाहिए। तो ये वीडियो उस चीज़ के लिए आपके सभी सॉल्यूशंस के लिए मैंने बनाने की कोशिश की है। जैसे कि JLPT क्या होता है, Japanese language के कोई लेवल्स या फिर सर्टिफिकेशन टेस्ट और भी हैं जो हमें क्लियर करने हैं या नहीं, सिर्फ JLPT से काम हो जाएगा। तो सबसे पहले इन्हीं चीज़ों को हम आ, मैं कोशिश करूंगा इन सब के आंसर्स करने की, और इसके थ्रू आपको ये भी बताना चाहूँगा कि Japanese language शुरू करते समय हमें किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है। Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। तो स्टेप नंबर वन, आपको Japanese language शुरू करते समय किसी चीज़ के बारे में नहीं सोचना कि कोई सर्टिफिकेशन ऐसा या कोई आ, इसका आ, पहले से मुझे आ, किसी चीज़ का प्रिपरेशन होना चाहिए तभी मैं एंट्रेंस एग्ज़ाम पास कर पाऊँगा। जी नहीं, आप आराम से जाके DU या फिर JNU में एडमिशन ले सकते हैं, या फिर अगर आपको प्राइवेट कोचिंग लेनी है तो आप N5 level से स्टार्ट कर सकते हैं। N5 level होता है JLPT का सबसे पहला, सबसे बिगनर्स लेवल। जैसे कि अगर हम इंग्लिश की बात करें तो ABCD सीखते समय, मतलब ABCD सीखते हुए हम फिर वर्ड्स बनाना सीखते हैं, फिर सेंटेंसेस बनाना सीखते हैं। इसी चीज़ को N5 level cater करता है। यानी कि N5 level की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसका मतलब है आपने बिल्कुल स्टार्टिंग से सीखना शुरू कर दिया है Japanese language को। तो बात करते हैं हम Japanese language को शुरू करते समय हमें किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है। जैसे कि जब स्टूडेंट्स इंटरनेट पर सर्च करते हैं या फिर अपने फ्रेंड्स से सुनते हैं तो वो घबरा जाते हैं कि भाई इसमें तो कांजी एक स्क्रिप्ट होती है, फिर हीरागाना भी एक स्क्रिप्ट होती है, कातागाना भी एक स्क्रिप्ट होती है, तो क्या हमें स्क्रिप्ट से शुरू करना है या फिर हम पहले वर्ड्स बनाना सीखें, पहले सेंटेंसेस बनाना सीखें, हम ग्रामर सीखें, वोकेबलरी सीखें, हम क्या सीखें। तो बहुत ज़्यादा नॉलेज लेना, बहुत ज़्यादा ज्ञान बटोरना भी कभी-कभी हानिकारक हो जाता है। यानी कि आपको सिंपल लैंग्वेज को सीखना शुरू करना है। अगर आप स्क्रिप्ट से अचानक नहीं शुरू कर पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप साउंड से शुरू कर सकते हैं। साउंड से मेरा मतलब है अगर आप कुछ भी लिखना या पढ़ना नहीं चाहते हैं अभी स्टार्टिंग के लिए, तो आप सिर्फ बोलना सीख सकते हैं। जैसे कि मेरा नाम ये है, मैं यहाँ रहता हूँ, मैं इतने बजे उठता हूँ, इतने बजे मैं ऑफिस जाता हूँ, तो ये बेसिक सेंटेंसेस आप सीख सकते हैं। उसके बाद आपको स्क्रिप्ट सीखने में आसानी होगी। फ्रैंकली स्पीकिंग हम लोग भी पहले साउंड से ही शुरू करते हैं। जैसे हमारे इंस्टीट्यूट में Nihongomax में हम N5 की जब ट्रेनिंग देते हैं तो सबसे पहले स्टार्टिंग क्लासेस में, स्टार्टिंग तीन क्लासेस, चार क्लासेस, पाँच क्लासेस, छः क्लासेस हम ऐसे चलने देते हैं कि आपको साउंड से आप एकदम कंफर्टेबल हो जाएं। एक बार आपको साउंड पता चल गया, जैसे कि कुरुमा का मतलब होता है कार, तो आप उसकी स्क्रिप्ट भी बड़े आराम से सीख सकते हैं, क्योंकि स्क्रिप्ट में जब आप उसको रीड कर रहे होंगे तो आपको रीड करने वाला दिमाग नहीं चलाना पड़ेगा, आपको पहले से ही आता है कुरुमा, ठीक है। तो उसके बाद आपको सिर्फ स्क्रिप्ट ही सीखनी पड़ेगी, उसके बाद आपको देख देख के स्क्रिप्ट सीखनी है या लिख के स्क्रिप्ट सीखनी है, आपकी मर्जी है, ठीक है। जब हम एडवांस लेवल में बढ़ते हैं तो आ, मैं अपने एडवांस के स्टूडेंट्स को भी रिकमेंड करता हूँ कि आप बार बार लिखें ना स्क्रिप्ट को। एक बार लिखना हो गया बेसिक में, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन अब आप उसको पढ़ के, उसको रिकॉग्नाइज करके सीखना बेटर रहता है, फास्ट रहता है। एडवांस लैंग्वेज में स्क्रिप्ट काफ़ी सारी बढ़ जाती है, तो अगर हम उनको लिखना शुरू करेंगे तो फिर से वही बेसिक वाला पैटर्न हमको लगभग एक साल लगा देगा एडवांस लैंग्वेज में ले जाने के लिए, ठीक है। लेकिन इसके लिए छः महीने का ही टाइम काफ़ी होता है अगर आप इसको रीड करके, रिकॉग्नाइज करके सीखने के तरीके से चलते हैं तो, ठीक है। इसके बाद आती है ग्रामर की बात। देखिए, कई बार मैंने सुना है या आपने भी पढ़ा होगा इंटरनेट पर कि Japanese language एक बहुत मुश्किल लैंग्वेज है। मैंने अपने पहले videos में भी बनाया, बताया है, इस बात पर मैंने काफ़ी सारे पहले भी videos बनाए हैं कि Japanese language वेस्टर्नर्स के लिए, क्योंकि वो मेनली वहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज चलती है जैसे यूरोप या अमेरिका में, तो उनकी उनका फीडबैक है कि Japanese language बहुत मुश्किल है क्योंकि हिंद सॉरी इसका ग्रामर स्ट्रक्चर बिल्कुल उल्टा है। हिंदी से इसका ग्रामर स्ट्रक्चर बिल्कुल मिलता जुलता है, ठीक है। इंग्लिश से बिल्कुल उल्टा है, हिंदी से बिल्कुल मिलता जुलता है, यानी कि बिल्कुल सीधा है। तो हम हिंदी स्पीकर्स के लिए, हम ख़ास तौर पे इंडिया में रहते हुए अगर हम हिंदी लैंग्वेज हमारी नेटिव लैंग्वेज है तो हमारे लिए बहुत बहुत आसान है Japanese language को सीखना, हमारे लिए बल्कि ज़्यादा आसान है, ठीक है। तो ग्रामर से बिल्कुल मत घबराइए। और एडवांस लैंग्वेज के लिए भी मैंने बहुत सारे videos बनाए हैं, उन videos को भी देखिएगा, आपको बहुत अच्छी गाइडेंस मिलेगी। आपकी Japanese language जो है वो बहुत फास्ट हो जाएगी सीखना और आपको फेलियर का चांस बहुत कम हो जाएगा, ठीक है। और इन सब चीज़ों के साथ, मतलब इन सब शॉर्टकट्स और स्मॉल ऐसे लेसन्स जो कि आपको धीरे धीरे इंटरमीडिएट और एडवांस की तरफ ले जाएं, इन लेसन्स को बनाया हुआ है हमने nihongomax डॉट कॉम पर, आज ही जाकर देखें। बहुत ही कम सब्सक्रिप्शन कॉस्ट पर आप Japanese language को सीख सकते हैं, बिल्कुल ज़ीरो से। अगर आपको कुछ भी नहीं आता, बिल्कुल आप ज़ीरो से सीख सकते हैं, एडवांस लेवल तक जा सकते हैं। Thank you so much.